Mast banao Mast khao किचन में हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं sogari की सब्जी, जिसे मोगरी भी कहा जाता है। ये एक राजस्थानी सब्जी है, आप देख सकते हैं कि बिल्कुल बीन्स के जैसे मिलती जुलती है। आप कच्ची कच्ची sogari लीजिएगा। हमने आधा के जी sogari ली है। अब इसे हम ऊपर नीचे से काट लेंगे धोकर। पाँच कली लहसुन की ली है और एक कटोरी के करीब मूंग दाल की बड़ी ली है, जिसे mangodi भी कहते हैं। अब पहले हम mangodi को कूट लेंगे। इसे हम दरदरा कूटेंगे। आप चाहें तो मिक्सी में भी पीस सकते हैं, बस पाउडर मत कीजिएगा, दरदरा ही रखिएगा। ये ऑलमोस्ट दरदरी हो चुकी है। अब इसी में हम लहसुन को भी कूट लेंगे। अब हमारी लहसुन भी कूट चुकी है। अब हम कढ़ाई में थोड़ा सरसों तेल लेंगे। हमने sogari को भी काट लिया है, आप देख सकते हैं। अब ऑयल में हम आधा चम्मच सरसों दाना डालेंगे, आधा चम्मच जीरा डालेंगे, लहसुन को डालेंगे और एक मिनट तक फ्राई करेंगे। अब इसी में हम sogari को भी डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट फ्राई करेंगे ताकि ये थोड़ी कुक हो जाए। अब तीन से चार मिनट हो चुके हैं, हमारी sogari भी ऑलमोस्ट कुक हो चुकी है। अब इसमें हम एक गिलास पानी डाल देंगे। हमने थोड़ी सूखी बनाई है इसलिए हमने पानी कम डाला है। अगर आपको थोड़ी सी ग्रेवी चाहिए हो तो आप डेढ़ गिलास के करीब पानी डालिएगा। अब पानी में बॉयल आने तक वेट करेंगे। अब पानी बॉयल आ चुका है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच मिर्ची पाउडर डालेंगे और नमक स्वाद अनुसार डालेंगे। अब मसालों को मिक्स करेंगे। अब इसमें हम mangodi को डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसे हम पाँच मिनट के लिए कवर कर देंगे सिम फ्लेम पर। अब पाँच मिनट बाद ही हमारी सब्जी तैयार हो जाएगी। आप देख सकते हैं कि हमने पानी कम डाला तो थोड़ी थिक बनी है। अगर आप पानी ज़्यादा डालेंगे तो ये ग्रेवी वाली बनेगी। अब बस गैस की फ्लेम को ऑफ करेंगे और इसे सर्व करेंगे। आप देख सकते हैं कि देखने में कितनी अच्छी लग रही है। ये एक राजस्थानी सब्जी है और खाने में बहुत अच्छी लगती है। इसे roti के संग खाया जाता है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इसे लाइक भी कीजिएगा। Thank you so much.